Hello everyone, welcome back to my channel, our family vlog में आपका स्वागत है और मैं हूँ रुपाली, तो friends आज मेरी रिया का बड़े है, अभी कुछ दिन पहले मैंने आपके साथ एक वीडियो शेयर किया था, रिनी का बड़े का, तो इस बार आज रिया का बड़े है और हम लोग त्यारी करने जा रहे हैं, मेरा क कहते हैं, जब आपको कोई अंदर से मोटिवेट करता है, तो आपका भी कुछ अच्छा करने का मन करने ही लगता है, मेरी काफी तब्यत खराब थी, पर मेरे भाई का भी फोन आया, और मैंने सुभा पता ही क्या बलाया था, अम्हूं की दाल और रोटी, क्योंकि इस समय हम बहुत बिमार है, सिंपल सा खाना खा रहे हैं, मैं और रिया, तो अभी-अभी मैं किचन में जाऊंगी और बच्चों के लिए ब्रेकफास्ट बनाऊंगी, क्योंकि बड़े है, तो कुछ अच्छा बना कर देना चाहिए, तो अभी मेरे भाई का फोन आया था, तो उसने का क्या यार बड़े है, और तुम लोग मों की डाल रोटी खा रहे हो, कुछ अच्छा सा बनाऊं बच्चों के लिए, तो इसलिए मुझे भी लगा कि हां सच में, इतना डिस अच्छी अच्छी बनाते हैं, तो आज का तिन क्यों ऐसे ही जाने दे, अच्छा सा एक ब्रेकफा करेंगे, और उसके बाद रात का डिनर बनाऊंगी, वो भी आपके साथ शेयर करूंगे, अगर हो सका तो, तो चलिए फटा फट किचन में चलते हैं, और एक अच्छा सा ब्रेकफास बनाते हैं, यहाँ पर मैं किचन में आ चुकी हूँ, और यह देखिए, यह मैंने लिया ह मिल्क केक लिया है, मतलब दूद वाली बर्फी लिया है, मिल्क केक थोड़ा अलग होता है, यह दूद वाली बर्फी लिया है, मेरे पास रखी हुई थी, तो और यहाँ पर मैंने एक बड़ा कफ, मतलब बड़े वाले जो कफ होते हैं, एक ग्लास दूद आप समझ लीजे, यहाँ पर मैंने एक ग्लास दूद लिया है और उसमें ये मैंने बर्फी दूद वाली डाल दी है इसी से ये दूद बिल्कुल रबडी जैसा बन जाएगा गाढ़ा हो जाएगा और इसमें लच्छे बनाने के लिए मैं सिवईया का यूज कर रही हूँ तो आप चाहे तो वाइट वाला भी बना सकते हैं पर ये बहुत जल्दी बन जाता है बहुत टेस्टी लगता है और अगर आप ये रबडी बनाना चाहते हैं आपके पास बर्फी नहीं है तो आप एक काम करिएगा मिल्क पाउडर आप तो या तीन चम्मच इस मिल्क में डाल दीजेगा उससे भी बहुत अच्छी रबडी बनती है और यहाँ पे तो मैंने दूद वाली बर्फी रखी हुई थी तो चार पीस डाल दी मैंने और अब इसको दूद को गाड़ा होने देंगे यह बहुत जल्ली गाड़ा हो जाएगा बिलकुल रबडी जैसा बनके त्यार हो जाएगा फिर हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा फूट कलर डालेंगे सिवईया डालेंगे तो यह हमारी रबडी त्यार हो जाएगी फालूदा में रबड़ी चाती है इसी से फालूदे का टेस्ट बढ़ जाता है और ये देखिए मैं यहाँ पर थोड़ी सी चीनी डालूँगी इसमें वैसे तो बरपी पड़ी हुई है मीटा हो जाएगा पर थोड़ा सा दूद के लिए मैं यहाँ पर चीनी आइट कर रही बस दो चम्मश और इसे अच्छे से चला दूँगी और गाड़ा कर लोंगी बिल्कुल रबड़ी की तरह त्यार कर लेंगे और ये देखिए जो सिवयां होती है ना बिल्कुल महीन वाली वो मैंने थोड़ी सी बिल्कुल इसमें डाल दी है और इसको खुब गाड़ा कर द मैं अभी आपको दिखाऊंगी इसे कैसे बनाते हैं और आप भी बनाती होंगी काफी लेडिजे अच्छे अच्छे फालू दे पर ये रैस्पी मेरी है तो आप इसे जरूर एक बार ट्राइ कीजेगा बहुत पसंद आएगी आपको ये तो आज ये चार ग्लास में बना रह हुँ और यहां पर मैंने इसमें रबडी में थोड़ा सा कलर लाने के लिए सुन्दर लगेस में कलर डाला है ये अगर आप चाहें तो डाले वरना ना डाले तो यहां पर मैंने डाल दिया है और अब इसे मैं थोड़ा ज़र और पकाऊंगी ताकि जो मैंने सीविया डाला ह वो अच्छे से पक जाएं और इसके बाद मैं सैंग्विच की त्यारी करूँगी एक अच्छा सा सैंग्विच बनाएंगे तो यह देखे यहां पर मैंने ब्रेट ले ली है और बहुत टेस्टी यह सैंग्विच लगता है सैंग्विच बनके यह त्यार होता है पर खाने में बहुत टेस्टी होता है तो चलिए यह भी मैं आपको दिखा देती हूं कि मैं किस तरह से यह सैंग्विच बनाती हूं यह सैंग्विच लिया और रिमी के फेवरेट हैं दोनों को बहुत पसंद है मेरे हजबन को भी बहुत पसंद है तो इसलिए मैं ये वाला सेंग्विज बना रही हूं और मम्मी भी है घर में तो मम्मी को भी दूंगी बना कर वैसे मम्मी को ये सारी चीज़े कम पसंद आती है मम्मी विल्कु सिंपल खाना खाती है और उनको ये सब चीज़े जाजा नहीं पसंद आती है पर मेरे ह अच्छा लगता है और यह सब बहुत तारीफ करते हैं मेरी तो मुझे मेरे अंदर और भी ज्यादा खुशी दोड़ जाती है और भी अच्छा अच्छा बनाने का मन करता है तो आज मैं लोग के लिए सैंग्विज बना रही हूं और शाम को रिया के बड़े का केक कटेगा त और जो वाली शॉप होती है ग्रॉसरी वाली वो खुल रही है खाली और तो मैं लेकर आओंगी केक केक जो मिलेगा देखेंगे क्या मिलता है क्या नहीं मिलता है क्योंकि लॉग डाउन में हर चीज बंद है यहां पर मैंने ग्रीन चटनी लगाई है एक ब्रेट पे और बॉ तो यह देखें यहां पर मैं गोल गोल पीस में कटे हुए टमाटर लगा रही हूँ अब हम यहां पर अनियन लगा देंगे थोड़े थोड़े अगर बहुत लोग अनियन नहीं खाते हैं तो आप अगर नहीं खाते हैं तो इसे मत लगाईए और मेरे यहां सब को पसंद है इसलिए मैं लगा रही हूँ और ये सैंग्विच बहुत अच्छे बनते हैं तो बस सैंग्विच और फालूदा तो ही चीज मैं बनाऊंगी और इस समय कोविट के टाइम बाहर का तो कुछ भी खाने को नहीं मिल रहा है घरी में कुछ ना कुछ अच्छा बना कर खाने का मन कर करता है और बच्ची हमेशा कहते हैं कुछ अच्छा बनाओ ममा कुछ अच्छा बनाओ तो बस सही है तो फिर मैं यहां पर चाट मसाला डाल रही हूँ चाट मसाला से बहुत अच्छा टेस्ट आ जाएगा आप चाहें तो यहां कुटी हुई काली मिर्च भी डाल सकते हैं का केक सारे सैंग्विज पर रख दिये हैं और यह सैंग्विज बहुत टेस्टी बनते हैं आप इन्हें जरूर ट्राइ कीजिएगा और यह एक सैंग्विज में ही आपका पेट भर जाएगा अगर आपको जल्दी कहीं जाना है तो फटा-फट से यह वाला सैंग्विज टिफिन में भी आप बच्चों को दे सकते हैं लेंच बॉक्स में बहुत अच्छी रेस्पी है वैसे तो हमारी लेडिज एतनी स्मार्ड हैं आप लोग भी बहुत अच्छे अच्छे सैंग्विज बनाते होंगे यहां पर मैं आप सब को कोई डिस कभी ऐसा मत सोचा मैं आपको याद दिला रही हूँ कि यह सारी डिश आप बना सकते हो गड़ में और बस जब चीज याद आजाती है तो विर्मन करता है कि हाँ चलो बनाते हैं यह वाली डिस बहुत-बहुत दिन हो जाते हम लोग भूल जाते हैं कि यह डिस नहीं बनाई वो डिस नहीं बना तो मैं रेस्पी इसलिए दिखाती हूँ आप सब को कि आप सब को याद आ जाए और आप सब भी फटाफट अच्छी अच्छी रेस्पी अपने घर पर बनाएं और बच्चों के साथ अपनी फैमिली के साथ इंज्वाइ करें तो यह देखे इसको मैं तवे पे चीज लगाने और यह पिज़ा कटर से अब मैं इसे सैंग्विच को कट करके प्लेट में लगा दूँगी और उसके बार मैं फालूदा बनाने की त्यारी करूँगी तो यह देखे फ्रेंट्स तो ऐसे मैंने इसको कट कर लिया है इसे मैं ट्राइंगल सेब नहीं दे रही हूँ मैं विलक बहुत सुन्दर जब यह चीज मेल्ट हो जाता है तो बहुत टेस्टी सैंग्विच लगता है यह आप देख सकते हैं यहां पर मैंने प्लेटिंग कर दी है और आज मैंने कुछ अच्छा करने की कोशिश की है ताकि बच्चों को देखने में भी अच्छा लगे और बच्च मैंने यह सैंग्विच तैयार किये तब थक हमारी ठंडी हो गई तो यह देखिए मैंने कड़ाई सही थी फ्रीज में रख दिया था यह देखिए यहां पर मैंने 4 ग्लास लिये हैं लेके ली मेरे Если बचानश लेग Черटा कि बल्फी तो बिल्र पाउडर डालिए और या तो आप मिल्क पाउडर कीजिए के कंडेंस मिल्क भी डाल सकते हैं उससे भी बहुत अच्छी रबड़ी बन कर प्यार हो जाएगी और ये देखे यहाँ पर मैं ग्लास को थोड़ा सा सजा रही हूँ ताकि देखने में बहुत सुन्दर लगे बच्चों को बच्चे ऐसी चीजे बहुत पसंद करते हैं जो देखने में बिल्कूल अच्छी सी लगती है बहुत प्यारी सी लगती है तो ये देखे यहाँ पर मैं लगा रही हूँ रुअबसा तो रुअबसा मैं लगा लूँगी ग्लास में साइट साइट इसको सजाने के लिए और खुब प्यारा साग मैं से सजाऊंगी और ये देखे ये है चिया सीट्स मतलब इसे हिंदी में सबजा भी बोलते हैं ये भी बहुत अच्छा होता है हमें इसे जरूर खाना चाहिए तो जिनको कॉस्टिपेशन की तो वो होती है मतलब तो जिनको इस चीज की दिक्कत होती है तो वो ये जरूर खाएं ये बहुत अच्छा होता है चिया सीट्स तो ये मैं एक एक चमच इसमें डाल ली हूँ और आप इसे गूगल में सर्ष करके देखेगा ये बहुत अच्छी चीज है तो हम लोग भी इसे खाते हैं और यहाँ पर मैंने फ्रूट काट की रखे हैं तो ये देखिए यहाँ पर मैंने इसमें एपल लिया है मैंगो लिया है ग्रैप्स लिया है बनाना लिया है तो आपको जो भी fruit पसंद हो आप वाले fruit लीजिए तो आपने देखा सबसे पहले हमने रबडी डाली उसके बाद हमने इसमें चिया सीर्ष डाली अब हम डाल रहे हैं fruit और इसमें अब ये फिर से मैंने रबडी डाल दी तो बस सारा कमाल इस रबडी का है तो आप किसी भी तरह से रबडी बनाकर त्यार कर सकते हैं मैंने तो इस तरह से थोड़ी सी बनाकर त्यार की है और यहां पर मैं थोड़े से ट्राई fruit डालूगी फिर आईस्क्रीम डालूगी और इसे पूरी तरह से सजा दूँगी बस तो ये देखिए बहुत प्यारी आईस क्रीम बनकर त्यार हो गई है मतलब आलूदा कुलफी हमारी बनकर रेडी हो गई है तो आप इसे जरूर ट्राइ कीजिए अगर मेरी रेस्पी अच्छी लगे तो लाइक कीजिए अपने फ्रेंड और फैमली ग्रूप में भी मेरी रेस्पी को शेर कीजिए ताकि वो भी ये अच्छी अच्छी रेस्पी बना कर खा पाएं आपके फ्रेंड्स आपकी फैमली तो इस रेस्पी को आप जरूर फालो कीजिएगा बनाईएगा और मुझे बताईएगा कि रेस्पी कैसी लगी उपर से मैंने इसमें आइस क्रीम डाल दी है रोबजा से फिर से एक बार गानिशिंग कर दिया है ड्राइ फ्रूट डाल दिया है और फ्रूट उपर से मैंने रख दिये है ताकि पता चले कि मैंने इसमें फूट डाला है तो ये देखिए मेरी सारी चीजे रेडी हो चुकी है सैंग्विच भी रेडी हो गया है और ये फालूदा कुलफी भी रेडी हो गई है तो अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर कीजिएगा अब मैं शाम जाओंगी मारकेश शाम की त्यारी के लिए और एक मैं अपना फोटो शूट करवाओंगी ये ग्लास लेके तो ये देखिए मैंने यहाँ पर अपना फोटो सेक्षिन कराया है और ये रिया कर रही है शाम हो गई है और अब हम सब रिया के बड़े का केक काटने जा रहे है तो यहाँ पर केक लगा हुआ है और रिनी बहुत शैतानी कर रही है रिनी को बहुत खुशी होती है जब घर में कोई सेलिब्रेशन होता है हमारे तो सबसे ज़ादा रिनी को खुशी होती है रिनी जबर जस्ती बोल रही थी कि आप दीडी के बड़े में बैलून लगाओ ये लगाओ वो लगाओ पर हम लोग मना कर रहे थे और रिया को भी बिल्कुल पसंद नहीं है ये सारी चीज़ें पर हमें रिनी की वज़े से ये सारी चीज़ें लगानी पड़ती है पर अच्छा है अगर घर में ऐसे बच्चे हों और ये मेरे हजबर्ण आपको हेलो बोल रहे है यहाँ पर चला है टीवी तो इसलिए मैंने इसकी आवाज बंद कर दी है मैं वाइज ओवर करके बता रही हूँ आप सबको और अब हम काटेंगे केक और चलिए फिर इसके बाद मैं लंच बनाऊँगी और आज मैं लंच में बना रही हूँ सौरी फ्रेंट्स डिनर में तो मैं डिनर में बना रही हूँ कढ़ाई पनीर बनाई है मैंने फ्रूट कश्टर बनाया है और जो मैंने फालूदा बनाया था ना तो फ्रूट बच गए थे उसी फ्रूट से मैंने फ्रूट कश्टर बना दिया और साथ में बनाया है कढ़ाई पनीर और नान तो बस केक कट चुका है अब मैं सीधे किचन में जाऊंगी वहाँ पर मैं अपनी सारी डिश त्यार करूँगी शाम के डिनर के लिए और यहाँ पर रिनी कर रही है अपनी दिदी के बड़े पर डांस और रिनी का डांस ना हो ऐसा तो होई नहीं सकता कोई भी छुटा फुटा ओकेजन होता है तो रिनी का डांस तो सबसे पहले और रिया ने भी थोड़ा सा डांस किया यहाँ पर मैं रिया की पोटो शूट कर रही हूँ रिया की पोटो की चुआ रही है और बस अब जल्दी से जाऊंगी किचन में तो यह देखिए यहाँ पर मैंने नान बनाना स्टार्ट कर दिया है मैं घर पर ही नान बना लेती हूँ बहुत टेस्टी नान बनती है और इसकी रेस्पी भी मैंने अपने चैनल पर दे रखी है उसका लिंक मैं दे दूँगी तो आप सब नान जरूर बनाएए घर में और बहुत से लोग तो बना भी लेते होंगे इसी के साथ मैं वीडियो को एंड करती हूँ ओके फ्रेंड्स बाई टेक क्यार